नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से एक बार स्वागत करती हूँ आज के लेक्चर में। और यूपीपीएससी के लिए जो हम ये सीरीज़ चला रहे हैं जिसमें हम इतिहास के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख रहे हैं जिनसे आने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं, उसी कड़ी में आज हम कुछ और प्रश्नों, कुछ और तथ्यों के साथ यहाँ पर उपस्थित हुए हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज के अपने लेक्चर को। जो बच्चे नए हैं, मुझे नहीं जानते हैं, मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम चैनल पर। ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, आप इन दोनों पर मुझे फॉलो कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। कोई प्रश्न पूछना है, कुछ भी मन में शंका हो तो आप डायरेक्ट यहाँ पर पूछ सकते हैं। जितने भी वीडियोस, जितने भी लेक्चर्स आपके लिए लाए जा रहे हैं, अगर वो आपको पसंद आ रहे हैं तो उनको लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आइए, राजकुमार जो अपने पिता की मृत्यु के लिए उत्तरदायी था, अजातशत्रु, चंड प्रद्योत, प्रद्योत और प्रसेनजित उदयन। देखिए, मगध का जो शासक था ना अजातशत्रु, जिसका शासनकाल सात सौ बानवे से चार सौ साठ ईसा पूर्व अपने पिता बिंबिसार की हत्या करके राजगद्दी पर बैठा था, इसलिए यहाँ पर इतिहास में इसे कुणिक यानी कि पितृहंता के नाम से जाना जाता है। तो पितृहंता को क्या कहते हैं? कुणिक कहते हैं। ये आपको क्या पता चल गया? ये आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पता चल गया है ना, वो कि एक शब्द जो हम बताते हैं वाक्यांश का एक शब्द, तो पितृहंता मतलब कुणिक कहा जाता है। तो इसी तरह से आपको तैयारी करनी है कि सब कुछ समेकित रूप से चलता रहे, ठीक है। गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण जिस राज्य में हुआ था वह अंग, मगध, मल्ल और वत्स। तो ये गौतम बुद्ध का जो महापरिनिर्वाण यानी कि महापरिनिर्वाण हुआ था चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अस्सी वर्ष की अवस्था में कुशीनारा में हुआ था, जो मल्ल गणराज्य की राजधानी थी, इसलिए ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश दिए थे वैशाली में, श्रावस्ती में, कौशाम्बी में, राजगृह में। तो बुद्ध ने देखेंगे कि बुद्ध काल के प्रसिद्ध राजतंत्र कौशल की राजधानी श्रावस्ती तत्कालीन भारत की समृद्धशाली नगरी थी और बौद्ध धर्म का सबसे अधिक प्रचार कौशल राज्य में हुआ। यहाँ पर बुद्ध ने इक्कीस वास किए, ठीक है। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। पहला गुप्त शासक जिसने सिक्के जारी किए थे श्रीगुप्त था, चंद्रगुप्त प्रथम था, समुद्रगुप्त था, चंद्रगुप्त द्वितीय था। तो गुप्त वंश की स्थापना श्रीगुप्त ने की थी, लेकिन इसका कोई सिक्का प्राप्त नहीं हुआ, ठीक है। प्रारंभिक जो गुप्त शासक है उसमें चंद्रगुप्त प्रथम सबसे ज़्यादा शक्तिशाली था। इसने महाधि महाराजाधिराज की उपाधि ग्रहण की और ये पहला गुप्त शासक है जिसके सिक्के जारी किए गए हैं, इसलिए ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। महाभाष्य के लेखक पतंजलि समसामयिक थे, चंद्रगुप्त मौर्य के, अशोक के, पुष्यमित्र शुंग के, चंद्रगुप्त प्रथम के, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि महाभाष्य के जो लेखक है पतंजलि पुष्यमित्र शुंग जो थे वो पुरोहित थे, इसलिए ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। निम्न कथनों पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। विक्रम संवत अट्ठावन ईसा पूर्व के से प्रारंभ हुआ, शक संवत सन अठहत्तर से प्रारंभ हुआ, गुप्तकाल सन तीन सौ उन्नीस से आरंभ हुआ, भारत में मुसलमान शासन का युग ग्यारह सौ बानवे से शुरू हुआ। एक और दो, तीन और चार, एक दो और तीन, एक दो तीन और चार। तो यहाँ पर कुछ कथन दिए गए हैं आपको।
देखिए, ये जो कह रहे हैं ना यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर क्या है, ऑप्शन डी है। तो यानी कि यहाँ पर एक, दो और तीन जो चार यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए एकदम करेक्ट है, मतलब वो सही बताए गए हैं यहाँ पर। तो याद कर लेना, इस तरह के प्रश्न बनने की संभावनाएं बढ़ती हैं पीसीएस में, ठीक है। निम्नलिखित सूफी संतों में से कौन एक सर्वप्रथम अजमेर में बस गए थे? शेख मुइजुद्दीन चिश्ती, शेख कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, शेख निज़ामुद्दीन औलिया, शेख सलीम चिश्ती। तो ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती 1190 में भारत आए और कुछ समय के लिए लाहौर में अली हुजवीरी के मज़ार पर रुके। और अली हुजवीरी के प्रसिद्ध सूफी संत थे जिन्हें सूफीवाद पर कश्फ अल महजूब नामक प्रसिद्ध पुस्तक की रचना की। कुछ समय पास पश्चात ख्वाजा मुइनुद्दीन लाहौर से दिल्ली और फिर अजमेर से जाकर बस गए, ठीक है। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट है। इसके बाद दिल्ली के किस सुल्तान ने ब्राह्मणों पर भी जजिया जजिया लगाया था? बलबन ने, फिरोज तुगलक ने, अलाउद्दीन खिलजी ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने। तो आप देखेंगे कि फिरोज तुगलक दिल्ली सुल्तान सल्तनत का प्रथम शासक था जिसने ब्राह्मण पर भी जजिया लगाया था। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाता है, ठीक है। निम्नलिखित शासकों में से किस किसने विदेशों में आधुनिक रीति पर, देखिए फिर से देखते हैं, निम्नलिखित शासकों में किसने विदेशों में आधुनिक रीति पर दूतावासों की स्थापना की? पहला है हैदर अली ने, मीर कासिम ने, शाह आलम द्वितीय ने, टीपू सुल्तान ने, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, आप देखेंगे ये प्रश्न जो दिया गया है इसमें आपसे क्या पूछा गया है। देखिए यहाँ पर टीपू जो पहला था ना, टीपू प्रथम भारतीय शासक था जिसने देसी प्रशासन में पाश्चात्य प्रशासन का मिश्रण किया और उसने अपनी राजधानी में फ्रांस और मैसूर की मित्रता का प्रतीक स्वतंत्रता का वृक्ष लगवाया। और टीपू ने विदेशों से मित्रता और सहायता के उद्देश्य से अपने राजदूत मॉरीशस, ठीक है, अफगानिस्तान, मॉरिशस, अफगानिस्तान, अरब और कुस्तुनतुनिया, तुर्की और फ्रांस आदि देशों में भेजे। यानी कि कहने का मतलब है ऑप्शन डी यहाँ पर पूरी तरह से करेक्ट हो जाता है। निम्नलिखित युग्म में से कौन से सुमेलित नहीं है? ऐसे प्रश्नों को बहुत ध्यान रखना है एग्जाम देते वक्त, क्योंकि मैंने सुना है बहुत बच्चे ऐसा है कि यहाँ पर नहीं का सही, सही का नहीं पढ़ लेते हैं और पूरा प्रश्न का अर्थ का अनर्थ कर देते हैं। तो यहाँ पर अजमेर कुतुब, यहाँ पूछा कौन सा सही नहीं है, तो देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुब्बत उल इस्लाम का निर्माण दिल्ली में करवाया था, ठीक है। कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुब्बत उल इस्लाम का जो है निर्माण दिल्ली में करवाया था, ना कि अजमेर में। तो ये पहला कथन आपका इस प्रश्न के अनुसार यहाँ पर उत्तर हो जाएगा, जो कि कह रहे हैं सही नहीं है, तो पहला सही नहीं, बाकी एकदम करेक्ट है, ठीक है। जौनपुर अटाला मस्जिद जौनपुर में, जहाज महल मालवा में और जामा मस्जिद गुलबर्गा में, ठीक है। तेरहवीं और चौदहवीं सदी में भारत किसान खेती नहीं करते थे, गेहूं की, जौ की, चावल की, मक्का की। तो भारत में गेहूं और चावल और जौ की खेती प्राचीन काल से ही की जा रही थी। तेरहवीं सदी में भी इनकी खेती की जा रही थी। भारत में मक्का की खेती पंद्रहवीं ईस्वी में जो है शुरू हुई थी, तो इसलिए मक्का यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
निम्नलिखित में से किसने आगरा की स्थापना की थी? बलबन ने, बहलोल लोदी ने, सिकंदर लोदी ने, फिरोज शाह तुगलक ने। तो सिकंदर लोदी ने 1504 ईस्वी में उस राजस्थान के शासक पर अपने अधिकार को सुरक्षित रखने के लिए आगरा नामक शहर की स्थापना की थी। ठीक है, तो इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन सी यहाँ पर हो जाएगा। सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में शिवाजी ने किस मुगल सेना नायक के साथ प्रसिद्ध पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर किया था? जसवंत सिंह, जय सिंह और शाइस्ता खां और दिलेर खान। ठीक है, तो जून 1665 में शिवाजी मुगल सेना नायक जय सिंह के मध्य पुरंदर की संधि हुई। इस शर्त के अनुसार शिवाजी को अपने तेईस किले मुगलों को देने पड़े थे। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, देखिए कुछ प्रश्न यहाँ पर ना गलती से देखेंगे कि उसके ऐड हुए हैं साइंस के, इसको हम हटा देते हैं, यहाँ पर आते हैं। ठीक है, ये हमने समझ लिया। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला प्रश्न क्या है, अशोक का समकालीन तुर्मय कहाँ का राजा था? मिस्र, कोरिंथ, मेसिडोनिया, सीरिया। तो अशोक के तेरहवें शिलालेख में उन पाँव यवन, पाँच यवन राजाओं के नाम मिलते हैं जो अशोक के समकालीन थे, जिनके राज्यों में उनके धर्म प्रचारक गए थे, जैसे कि अंतियोग, ठीक है, तुर्मय, अंतिकिन, मगर और अलिक सुंदर। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन ए यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? कर्पूर मंजरी, हर्ष, मालविकाग्निमित्र, कालिदास, मुद्रा राक्षस, मुद्रा राक्षस है ये, ठीक है, मुद्रा राक्षस, विशाखा दत्त, सौंदर नंद, अशो अश्वघोष। तो देखिए जो राज राजेश्वर कन्नौज के प्रतिहार वंशी राजा महेंद्रपाल है, उनके पुत्र महीपाल की राज्यसभा में निवास करते थे। वे संस्कृत के प्रसिद्ध कवि और नाटककार थे। कर्पूर मंजरी उन्हीं की रचना, इनके चार अंक हैं। ये केवल प्राकृत भाषा में रचित होने के कारण राष्ट्रठक भी कही जाती है। इसमें राजा चंद्रपाल और विदर्भ देश की राजकुमारी कर्पूर मंजरी का विवाह सिद्ध योगी भैरवानंद के चमत्कार से संपन्न हुआ दिखाई देता है। इसलिए ऑप्शन ए यहाँ पर जो है कह रहे हैं इस प्रश्न का कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो पहला वाला सही सुमेलित नहीं था, क्योंकि कपूर मंजरी की जो बात कर रहे हैं यहाँ पर वो जो है नाट, वो जो है संस्कृत में लिखा गया है और किसके द्वारा लिखा गया है ये, तो आपका ये लिखा गया है इनके जो पुत्र है महिपाल उनके द्वारा लिखा गया है। ठीक है, बाकी के एकदम करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन जहांगीर चित्र जहांगीरी जहांगीरी चित्रकार थे? अब अब्दुस्समद, अब्दुल अबुल हसन, अकारज अकारजा, मीर सैयद अली। ठीक है, पहला, दूसरा दूसरा, तीसरा तीसरा, चौथा चौथा और पहला। तो यहाँ पर जो है आप देखेंगे अकबर ने मुगल चित्रकला के जिन जिस संस्थान का बीजारोपण किया था वह जहांगीर के काल में पूर्ण यौवन प्राप्त कर द्विगुणित होने लगी थी और प्रारंभ में पाँच वर्षों तक तो उसके राज्यकाल में अकबर की चलाई गई, चलाई हुई धुरी की ही बलवती रही, लेकिन उसके पश्चात उसमें ईरानी प्रभाव फिर से प्रबल हो गया और मुगल चित्रकला के इतिहास में जहांगीर काल स्वर्णयुग के नाम से प्रसिद्ध है। अकारिजा अतः उसके पुत्र अबुल हसन जहांगीर के दरबार में रहते थे, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पर है वो पूरी तरह करेक्ट है। ठीक है, सूची एक, सूची दो से सुमेलित करिए और यहाँ पर कुछ वैदिक नदियाँ दी गई, कुछ उनके आधुनिक नाम जैसे कुभा के आगे गंडक, परुष्णी के आगे काबुल, सदानीरा के आगे रावी, सुतुद्री के आगे सतलज। तो यहाँ पर हमें देखना है कि जैसे कुभा जो है ना वैदिक नदी, उसका आधुनिक नाम है काबुल, परुष्णी का आधुनिक नाम है रावी, सदानीरा का जो आधुनिक नाम है वो गंडक है, सुतुद्री का आधुनिक नाम सतलज है। तो इस हिसाब से आप देखेंगे ऑप्शन बी यहाँ पर आपका पूरी तरह से फुलफिल होता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन Mahabharata के तेलुगु अनुवादों के लिए विख्यात है? कंबन, कुट्टन, नन्यन, टिक्कन, केवल एक और दो, दो और तीन, तीन और चार, चार और एक। तो देखिए ये जो है Mahabharata की जो तेलुगु अनुवाद नन्यन और टिक्कन ने किया था। चोल शासक राजा राज राजेंद्र के कहने पर नन्नयन ने Mahabharata का तेलुगु अनुवाद किया था। नारायण भट्ट नामक एक प्रतिभाशाली कवि उसका सहायक था और टिक्कन नेल्लोर के मनुम सिद्धि के दरबार में रहने वाला एक नियोगी ब्राह्मण था। इसलिए ऑप्शन सी यानी कि तीसरा और चौथा यहाँ पर पूरी तरह से करेक्ट हो जाता है, यानी नन्नयन और टिक्कन। ठीक है, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन संगम पतन पश्चिम तट पर स्थित है? नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनना है। कोरकै, पुहार, तोंडी, मुशरी। ठीक है, कुछ इस तरह से देखिए याद कर लीजिए कुछ चीज़ें, क्योंकि इसमें संशोधन नहीं हो सकता। केवल एक और दो, दो और तीन, तीन और चार, चार और एक। तो संगम साहित्य में तमिल प्रदेश की जो व्यापारिक समृद्धि का जो चित्रण मिलता है उसको पुष्टि क्लासिकल विवरणों और उत्खनन से प्राप्त सामग्रियों से ही हो जाती है। पेरिप्स, पेरिप्लस का अज्ञात नाभा लेखक जो है Bharata और रोम के बीच घनिष्ठ व्यापारिक संबंधों का विवरण प्रस्तुत करता है। नौरा, मुरिशी तोंडी, निलसिंडा, मुजरिस्टी के बकरे, बलीता, कोमारी जैसे पश्चिमी तट के समृद्ध बंदरगाहों का उल्लेख यहाँ पर करता है। और यहाँ से काली मिर्च, हाथी दांत, रेशम, मोती, मलमल, कीमती रत्न, नीलम शंख आदि जहाज़ों में भरकर पश्चिमी देशों को भेजे जाते थे। और पूर्वी तट से प्रमुख बंदरगाहों में कोलची, कमरा, पोदुका और मछली आदि यहाँ पर थे। ठीक है, इसलिए तीसरा और चौथा जो है वो पूरी तरह से यहाँ पर ठीक हो जाता है, ऑप्शन सी, यानी कि तोंडी और मुशरी। पुंड्रवर्धन भुक्ति उपस्थित थी उत्तर बंगाल में, बिहार में, उड़ीसा में, असम में। तो ये क्या है, गुप्त शासक कुमार गुप्त प्रथम के समय में उत्तर बंगली में पुंडवर्धन नामक गुप्तों का एक प्रदेश था। आधुनिक बांग्लादेश के दीनाजपुर जिले में स्थित दामोदरपुर से उसका ताम्रपत्र मिलता है, जिसमें इस प्रांत का उल्लेख है। इसी के कोटि वर्ष नामक जिला यानी कि विषय भी था। लगभग एक शती तक ये प्रांत गुप्त साम्राज्य का अभिन्न अंग बना रहा, इसलिए ऑप्शन ए यहाँ पर पूरी तरह से करेक्ट हो जाता है। ठीक है, वह प्रसिद्ध जैन आचार्य कौन था जिन्होंने, जिनको अकबर ने बहुत सम्मानित किया था? चंद्र प्रभ सूरी, हरिविजय सूरी और पुष्पदंत यशोभद्र। तो आप देखेंगे अकबर ने जैन धर्म के आचार्य हरिविजय को अत्यधिक सम्मानित किया था। इन्हें अकबर ने जगत गुरु की उपाधि दी थी। ठीक है, तो ऑप्शन बी जो है हरिविजय सूरी यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। किसके सिक्कों के बगदाद के अंतिम खलीफा का नाम सबसे ज़्यादा अंकित हुआ है? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन मसूद शाह।
तो जो है इल्तुतमिश के सिक्कों पर बगदाद के, बगदाद नहीं है, बगदाद है, ठीक है, बगदाद के खाली जो है खलीफा का नाम सबसे पहले अंकित हुआ। इल्तुतमिश पहला शासक था जिसने 1229 ईस्वी में बगदाद के खलीफा का अलाउद्दीन मसूद शाह के सिक्कों पर अंकित हुआ था और अंतिम खलीफा मुस्तसीम का शासनकाल बारह सौ बयालीस से अट्ठावन तक का था। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट है। ठीक है, राजा राम मोहन राय को राजा उपाधि किसने दी थी? लॉर्ड विलियम बेंटिक ने, अकबर द्वितीय ने, ब्रह्म समाज के अनुयायियों ने, सती प्रथा का विरोध करने वाले बुद्धिजीवियों ने। तो यहाँ पर अकबर द्वितीय तक जो है 1806 से अठारह ईस्वी तक मुगल साम्राज्य का शासक बना। इसके समय में 1835 ईस्वी मुगलों की टकसालें बंद हो गई, अंग्रेजी सिक्कों और प्रचलन प्रारंभ हुआ। इसने अपनी पेंशन प्राप्त करने के लिए दूत व दूत के रूप में राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि देकर ब्रिटेन भेजा था, यानी ऑप्शन बी अकबर द्वितीय। ठीक है, औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व किसके हाथ में था? शंभूजी, राजा राम, जीजाबाई, ताराबाई। तो औरंगजेब की मृत्यु जो हुई है वो तीन मार्च 1707 ईस्वी में हुई थी और 1700 में राजा राम की मृत्यु के बाद मराठा नेतृत्व ताराबाई के हाथों में आ गया और ताराबाई का समय मराठों का उत्कर्ष काल था। ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। वह चोल राजा कौन था जिसने श्रीलंका को पूर्ण स्वतंत्रता दी और सिंघल राजकुमार के साथ अपनी पुत्री का विवाह कर दिया था? कुलोतुंग प्रथम, राजेंद्र प्रथम, अधिराजेंद्र, राजाधिराज प्रथम। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है कि चोल नरेश कुलोत्तुंग प्रथम ने श्रीलंका को पूर्ण स्वतंत्रता दी और अपनी पुत्री का विवाह सिंघल राजकुमार के साथ कर दिया था। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाता है, ऑप्शन ए। ठीक है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सही कूट का प्रयोग कर उत्तर का चयन करना है। एक तरफ आपको समाचार पत्र, दूसरी तरफ आपको भाषा दी गई है। जैसे भारत चित्र के आगे सामने बंगाली, राष्ट्रमत के आगे गुजराती, प्रजामित्र के आगे हिंदी, नायक के आगे मराठी। तो यहाँ पर करेक्ट क्या होगा वो हमें देखना है। जैसे भारत मित्र जो समाचार पत्र है वो हिंदी भाषा में है, राष्ट्रमत आपका मराठी भाषा में है, प्रजामत्र प्रजामित्र समाचार पत्र गुजराती में, नायक समाचार पत्र आपका बंगाली में है। तो कहने का तात्पर्य ये कि ऑप्शन सी अगर आप यहाँ देखेंगे ध्यान से तो इसका सही मिलान करता है। ऐसे प्रश्न आर ओ आर ओ में भी पूछे गए हैं, तो ध्यान रखना है, आगे भी पूछे जाएंगे। 1937 के चुनाव के पश्चात यूपी में गठित मंत्रिमंडल में किसको वित्त विभाग सौंपा गया? गोविंद बल्लभ पंत को, रफ़ी अहमद किदवई को, कैलाशनाथ काटजू को, मोहम्मद इब्राहिम को। ठीक है, तो यहाँ पर 1937 का जो चुनाव हुआ था उसमें मंत्रिमंडल में रफ़ी अहमद किदवई को वित्त विभाग सौंपा गया था। किसको? रफ़ी अहमद किदवई को 1937 में। निम्नलिखित में से किन आंदोलनों में महिलाओं पर घर की चार दीवारी के बाहर निकाला? नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर चुनिए। स्वदेशी आंदोलन, होम रूल आंदोलन, असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो यहाँ पर केवल एक और तीन, केवल दो और चार, केवल तीन और चार, एक दो तीन और चार। स्वदेशी आंदोलन आपका कब हुआ पहले तो समझिए 1905 में, होम रूल आंदोलन 1915, असहयोग आंदोलन 1920, सविनय अवज्ञा आंदोलन 1931 में महिलाओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। और इसी से संबंधित आपका एक प्रश्न आया था आर ओ ए आर ओ में। ठीक है।
देखिए, वे राष्ट्रीय नेता थे जो 1925 में सेंट्रल लॉजिस्टिक लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे। तो देखिए, मोतीलाल नेहरू, सी आर दास, वल्लभ भाई पटेल, विट्ठल भाई पटेल। तो यहाँ पर क्या है 1925 में स्वराज पार्टी केंद्रीय मंत्रिपरिषद में विट्ठल भाई पटेल को अध्यक्ष के पद पर निर्वाचित करने में सफल रही थी और स्वराज पार्टी की स्थापना जो है मोतीलाल नेहरू, चित्तरंजन दास, विट्ठल भाई पटेल और मदन मोहन और जयकर के, जयकर ने 1923 में इलाहाबाद में की थी। इसलिए ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करके सही उत्तर का चयन करना है। एक है कांग्रेस अध्यक्ष, दूसरा अधिवेशन स्थान। Doctor M A Ansari Haripura, Purushottam Das Tandon Kanpur, Sarojini Naidu Madras, Subhash Chandra Bose Nashik. ठीक है, तो डॉक्टर एम ए अंसारी जो है उनका अधिवेशन स्थान मद्रास है, पुरुषोत्तम दास टंडन का अधिवेशन स्थान नासिक है, सरोजिनी नायडू का अधिवेशन स्थान कानपुर है, सुभाष चंद्र बोस का हरिपुर है। आप इस हिसाब से देखेंगे तो ऑप्शन सी आपको यहाँ पर करेक्ट दिखाई देगा। ठीक है, मैच द फॉलोइंग से ऐसे प्रश्न यूपीपीएससी के फेवरेट होते हैं। निम्नलिखित कॉलेजों में सबसे पहले किसकी स्थापना हुई? Hindu college Calcutta, Delhi college, Mayo college, Muslim Anglo Oriental college. तो 1817 में डेविड हेयर के सहयोग से राजा राम मोहन राय ने हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी। किसकी? हिंदू कॉलेज कलकत्ता में। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। ठीक है, किस अधिनियम ने भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन के में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया? Charter act 1833, charter act 1853, government of India act 1858, Indian council act 1861। तो 1833 के अधिनियम में ही भारतवासियों की अपने देश में प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया और इस अधिनियम में घोषणा की गई थी कि कोई भी निवासी केवल अपने धर्म, जन्म स्थान, वंश के आधार पर किसी पद के लिए अयोग्य नहीं माना जाएगा। इसलिए ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। प्रथम महायुद्ध के दौरान कहाँ पर भारत की एक अंतरिम सरकार बनी थी जिसके प्रेसिडेंट राजा महेंद्र प्रताप थे? अफगानिस्तान में, जर्मनी में, सिंगापुर में, तुर्की में। तो <clears throat> प्रथम विश्व युद्ध के काबुल यानी कि अफगानिस्तान में अंतरिम सरकार का गठन हुआ। इसके अध्यक्ष थे महेंद्र प्रताप। कौन थे? महेंद्र प्रताप थे। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट है। तो फिलहाल के लिए आज की इस वीडियो को हम यहाँ पर समाप्त करते हैं। यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ, ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर करें और अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि टाइमली आपको नोटिफिकेशन मिले। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।